Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। इस एपिसोड में हम लोग देखेंगे ice make refrigeration के बारे में। तो पहले हम लोग बात कर लेते हैं कंपनी की थोड़े बहुत फंडामेंटल्स, फिर टेक्निकल्स पे भी देखेंगे, वहां पे आके डिसाइड करते हैं कि किन लेवल्स पे यहाँ पे बाय कर सकते हैं और फिर टारगेट यहाँ पे किन लेवल्स के लिए सकते हैं। तो यहाँ पे देखा जाए मार्केट कैप एक बहुत ही छोटी कंपनी, 500 करोड़ की कंपनी है। इनफैक्ट अगर देखा जाए तो अभी माइक्रो कैप वाले लिस्ट निकल के यहाँ पे स्मॉल कैप वाली लिस्ट में आई है, 511 करोड़ की कंपनी है। और अगर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी देखें तो रिटर्न ऑन इक्विटी तो यहाँ पे इतनी अच्छी नहीं है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखा जाए तो 15% के ऊपर हम लोग को यहाँ पे मिल रही है। अब कंपनी के बिजनेस की बात करें, बिजनेस मॉडल की बात करें तो यहाँ पे कंपनी काफ़ी ज़्यादा मतलब अगर देखो तो नाम से ही समझ में आ जाता है। तो यहाँ पे लेकिन अगर देखा जाए तो ये कोल्ड रूम, फ्रीजर्स और जो कमर्शियल इंडस्ट्रियल REFRIGERATION सिस्टम होता है वो सब चीज़ें प्रोवाइड करती हैं। आज तो आजकल देखोगे तो, अ, कूलिंग वैन्स वगैरह भी आती हैं, तो वो सब चीज़ें भी प्रोवाइड करती हैं। कूलिंग वैन्स इसलिए काम आते हैं ताकि आपको मान लो कि कोई ऐसा प्रोडक्ट है, जैसे कोई ऐसा केमिकल है या आपको जो आपको एक शहर से दूसरे शहर पहुंचाना है और उसको गर्म टेम्परेचर में नहीं रखा जा सकता है, तो वो सारे वैन्स भी ये सब बनाते हैं। कहीं ना कहीं आप लोगों ने देखा होगा ऐसे ट्रक्स यूजुअली मिल जाते हैं अक्सर कहीं ना कहीं, मतलब उसके अंदर समझ लो कुछ चलती रहती है, आवाज़ चलती रहती है या मशीन चलती रहती है एसी की तरह, पता नहीं अंदर कैसा होता है ये तो नहीं पता किसी को। अ, अब लेकिन देखा जाए तो कंपनी के अंदर क्लाइंट्स देखोगे तो क्लाइंट्स काफ़ी रिनाउंड है यहाँ पे। Amul, Coca Cola, Hindustan Unilever, Torrent Pharma, Hindustan Railways, तो ये सारे मतलब एक बिजनेस के अगर देखना चाहो कि काम अच्छा कर रही है कि नहीं तो उसके क्लाइंट्स देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे कि अगर उसके क्लाइंट्स अच्छे हैं तो बेसिकली जब एक रिनाउंड कंपनी आके यहाँ पे सर्विसेज इनसे ले रही है तो यहाँ पे हम कंक्लूड कर सकते हैं कि कंपनी सर्विस ज़रूर अच्छी दे रही होगी, क्योंकि ये सारी जो कंपनीज हैं ये मतलब अच्छे और क्वालिटी प्रोडक्ट्स बनाती हैं, तो अपने जो प्रोडक्ट्स के लिए REFRIGERATION वाला सिस्टम लेंगी वो भी अच्छा ही लेंगी। अब यहाँ पे देखा जाए तो कंपनी एक्सपोर्ट के थ्रू 3% रेवेन्यू ले आती है, तो बेसिकली यहाँ पे डोमेस्टिक रेवेन्यू जो है वहाँ से ज़्यादा पैसा बन के आता है। और अब बात की जाए कि आगे इनका बिजनेस अच्छा चलेगा कि नहीं, तो आप लोग ऐसा समझ सकते हो कि अब ये एक ऐसा टाइम आ रहा है जहाँ पे देखो पहले तो ये सारे प्रोडक्ट जैसे ये फार्मास्यूटिकल, केमिकल्स और ये सारे जो प्रोडक्ट थे इसको रेफ्रिजरेटर, इसको मतलब, अ, एक कोल्ड टेम्परेचर में बनाने के लिए ये सब रूम्स की रिक्वायरमेंट रहती थी। लेकिन अब देखा जाए तो धीमे धीमे प्रोसेस्ड फूड और आइसक्रीम, आइसक्रीम तो फिर भी पुरानी हो गई, और डेयरी प्रोडक्ट जैसे मदर डेयरी हो गई अपने बूथ बना के रखती है, वहाँ पे इनका REFRIGERATION का पूरा सिस्टम होता है अलग से। तो ये सारी चीज़ देखी जाए तो अब ये भी काफ़ी ज़्यादा इंट्रोड्यूस हो रही है। तो ऐसे ऐसे प्रोडक्ट के साथ साथ REFRIGERATION की भी देखा जाए तो एक तरह से कह सकते हो कि एक तरह से डिमांड इनकी बढ़ते हुए आप लोग को धीमे धीमे मिलेगी। ऑल्दो बहुत तेज़ी से हम नहीं कह सकते कि यहाँ पे डिमांड बढ़ेगी, लेकिन अगर देखा जाए तो जैसे जैसे अर्बनाइजेशन और जैसे जैसे ऐसे प्रोडक्ट्स की डिमांड बढ़ती जाएगी जिसको REFRIGERATION की ज़रूरत है, जैसे कि आजकल तो प्रोसेस्ड फूड में अगर देखा जाए तो अगर आप लोग कन्वीनियंस स्टोर में जाओगे तो पूरा का पूरा फ्रिज पड़ा रहता है एक एक ब्रांड का, कि वहाँ पे इसका पर, इसका सामान रखा हुआ है, यहाँ पे इसके सामान रखे हुए हैं। तो जैसे कि फॉर एग्जांपल मकेन ही ले लो, मकेन के कई सारे प्रोडक्ट्स आते हैं जिसको REFRIGERATION की ज़रूरत पड़ती है, तो वो सारी चीज़ें देखा जाए तो कई सारे प्रोसेस्ड फूड है जिनको अब इस सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो इसलिए देखा जाए तो डिमांड तो इनकी अपसाइड पे ही आप लोगों को मिलेगी। और एक तरह से इंडस्ट्री की बात की जाए तो एक अच्छी इंडस्ट्री निकल के आ सकती है, क्योंकि इसके ऊपर बहुत लोगों का फोकस नहीं है। जब किसी इंडस्ट्री पे बहुत लोगों का फोकस नहीं होता है तो वो एक बेटर टाइम होता है खरीदने का, क्योंकि जब कंपनी एक बार फोकस में आ जाती है तो बहुत कुछ उसके अंदर ऑलरेडी हो चुका होता है। अब यहाँ पे बात की जाए कंपनी की सेल्स ग्रोथ की, तो वो आप लोग को 16% की मिलेगी, 15% से ज़्यादा है तो उसको हम कहेंगे कि अच्छी है फिलहाल यहाँ पे। और प्रॉफिट ग्रोथ देखा जाए तो 272%, मार्जिन 3% है, तो मार्जिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं मिलेंगे। और देखो आगे इस कंपनी की अगर बात करें तो मार्जिन आप लोग को बढ़ते हुए भी मिल सकती है। क्यों? क्योंकि कंपनी बैकवर्ड इंटीग्रेशन कर रही है। जो इनके जो कूलर प्रोडक्ट्स होते हैं, मतलब जो कूलिंग सिस्टम्स होते हैं, उसमें बहुत सारे पार्ट्स ये बाहर से भी आउटसोर्स करते थे, लेकिन अभी देखा जाए तो बैकवर्ड इंटीग्रेशन में वो सारे पार्ट्स भी अब कंपनी खुद ही बनाने की कोशिश करेगी। यहाँ पे मार्जिन हो सकता है थोड़ा सा आप लोग को बढ़ते हुए मिल जाए। अब डेट और रिजर्व्स की इनकी बात कर लेते हैं, तो डेट और रिजर्व्स में आओगे तो देखने को मिलेगा कि कंपनी की डेट्स बहुत कम है, रिजर्व्स उन्होंने ठीक ठाक मेंटेन करके रखे हैं, बट अभी छोटी कंपनी है तो 52 से ज़्यादा इनका रखने की अभी फिलहाल अभी देखा जाए तो कैपेसिटी भी नहीं है। प्रॉफिट एंड लॉस की भी बात की जाए तो प्रॉफिट एंड लॉस अगर 2017 से ट्रेलिंग 12 मंथ में या 2022 के ईयर एंड से कंपेयर किया जाए तो एक अच्छी खासी ग्रोथ यहाँ पे आप लोग को देखने के लिए मिल सकती है। नेट प्रॉफिट में भी एक अच्छा खासा इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है यहाँ से, एक अच्छा मतलब कह सकते हो कि ऑलमोस्ट यहाँ पे आप लोग को 4 टाइम्स का जंप मिल रहा है ऑलमोस्ट। अब यहाँ पे नीचे बात की जाए शेयर होल्डिंग पैटर्न्स अभी फिलहाल अवेलेबल नहीं है, तो वो आप लोग कंपनी की वेबसाइट पे जाओगे तो वहाँ पे देखना पड़ेगा। अब लेकिन यहाँ पे आके देखो इंडिविजुअली देख लिया जाए तो प्रमोटर्स की होल्डिंग 74% है, जो कि कंपनी के लिए एक हेल्दी बात है, क्योंकि एक छोटी कंपनी जो 500 करोड़ हो उसकी हम एक्सपेक्ट करते हैं कि 50% से ज़्यादा ही शेयर होल्डिंग हो तो ज़्यादा बेटर है, 50 या 40 कह सकते हो। अगर इतनी इससे कम है, अगर फाइव पाँच सौ करोड़ की कंपनी में, तब थोड़ा सा हम कहेंगे कि दिक्कत हो सकती है, क्योंकि जब कंपनी एक्सपैंड कर रही होती है ना तो वहाँ पे होता क्या है कि यूजुअली और शेयर्स डाइल्यूट करती है और शेयर्स देती है दूसरे इन्वेस्टर्स को ताकि वो हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट आए, तो इसलिए थोड़ा सा शेयर डाइल्यूशन होता है। तो इस मतलब स्टेज पे अगर 75% है तो अच्छी बात है, नहीं तो 40% के नीचे होती है तो एंड तक आते आते प्रमोटर्स की होल्डिंग बहुत कम हो जाती है, तो फिर मैनेजमेंट इश्यूज होना स्टार्ट हो जाता है, दुनिया भर का लफड़ा होता है फिर। अब यहाँ पे चार्ट से बात की जाए तो आप लोग को देखोगे तो इन वाले लेवल्स पे एक breakout मिल रहा है। अच्छा, breakout के पहले देखोगे तो यहाँ पे वॉल्यूम के स्पाउट्स भी आपको दिखेंगे ग्रीन, तो यहाँ पे मतलब थोड़ी बहुत बाइंग भी हुई है, तो एक अच्छा खासा यहाँ पे breakout देखने को मिल रहा है। और breakout देखने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि कंपनी के अंदर फिलहाल थोड़ा सा भी रीटेस्टिंग चल रही है। तो अभी तो मेन चीज़ यहाँ पे ये है कि कंपनी अगर इन वाले लेवल्स के नीचे नहीं आती तो हम लोग बाइंग करने की कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ पे होना क्या है कि बेसिकली या तो इस वाले देखो जो ट्रेंड आ रही है यहाँ पे या तो रिजेक्शन ले ले, या तो इन वाले लेवल्स तक आते आते रिजेक्शन ले ले। रिजेक्शन का मतलब है मतलब यहाँ पे नीचे आए, फिर यहाँ पे नीचे आने के बाद एक अच्छी खासी ग्रीन कैंडल बनाए, तो यहाँ पे हम लोग थोड़ी सी बाइंग करेंगे। थोड़ी सी बाइंग मतलब सिर्फ 50% बाइंग करेंगे यहाँ पे इन वाले लेवल्स पे। और स्टॉप लॉस क्या रहेगा, स्टॉप लॉस यही वाला लगा रहेगा, यहाँ पे इन वाले लेवल्स पे ग्रीन कैंडल बन जाए या तो इस ट्रेंड पे, इस जो ये जो ट्रेंड आ रही है यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल बन जाए। ये रेड कैंडल है, ये ग्रीन कैंडल है, ठीक। तो ये इसके बाद हम लोग को अगर ग्रीन कैंडल मिलती है तो यहाँ पे फिर हम लोग बाइंग कर सकते हैं। स्टॉप लॉस यहीं पे इस वाले लेवल का लगा रहेगा। तो इसके बाद हम लोग को क्या करना है, वेट करना है कि ये वाले लेवल्स भी क्लियर कर जाए। फिर ये वाले लेवल्स जब क्लियर कर जाएंगे तो पूरी हम लोग बाइंग कर लेंगे। उसके बाद टारगेट हम लोग यहाँ पे फिर 20 से 30% का टोटल लेके यहाँ से निकल सकते हैं। और अगर बात की जाए लंबे समय के लिए, लंबे समय के लिए क्या इसको बाइंग कर सकते हैं, तो हाँ लंबे समय के लिए भी इसको बाइंग की जा सकती है, क्योंकि कंपनी के स्टेटस देखा जाए तो अभी फिलहाल भी हमको ठीक ठाक मिल रही है यहाँ पे। Although return on equity company की थोड़ी सी कम है, वहाँ पे थोड़ा सा कंसर्न है। रिटर्न ऑन इक्विटी अगर मतलब 20-30% की होती है तो काफ़ी अच्छी बात हो जाती है एक छोटे कंपनी के लिए। लेकिन अगर देखा जाए तो उसको ठीक ठाक पीरियड के लिए भी आप लोग बाइंग कर सकते हो, क्योंकि अभी करंट सिनेरियो में तो देखा जाए तो मतलब अभी 5-6 साल की अगर जो फोरसीएबल फ्यूचर है, अभी तो यहाँ पे कोई मतलब ऐसा मतलब दिक्कत आने वाली बात नहीं है, एक अच्छा डिमांड बनी रहेगी इन सारे प्रोडक्ट्स की। तो उस हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पे आप लोग बाइंग कर सकते हैं। एक बार हम लोग यहाँ पे इसकी वैल्यूएशन नहीं देखें, यहाँ पे स्टॉक की पी देखी जाए तो इंडस्ट्री की पी से थोड़ी सी कम है तो अच्छी बात है, और बुक वैल्यू करंट प्राइस में देखा जाए तो थोड़ा सा ज़्यादा डिफरेंस है, बस ये थोड़ा सा और कंसर्न है। तो अगर यहाँ पे कंपनी के अंदर डिप आती है तो अच्छी बात है, अगर कोई नहीं तो यहाँ भी आप लोग बाइंग कर सकते हो, क्योंकि एक breakout ऑलरेडी मिल रहा है। और वैसे हमसे पूछो इन्वेस्टमेंट के लिए तो थोड़ा सा बेस पे खरीदना ज़्यादा प्रेफर करते हैं, क्योंकि फिर वहाँ से कंपनी के नीचे आने की चांसेस कम हो जाती है। और अभी यहाँ पे ये बेस नहीं मिला है, तो अगर थोड़ा सा होल्ड करके लोगे तो ज़्यादा हम प्रेफर करेंगे, मतलब ज़्यादा अच्छी बात होगी कि कंपनी यहाँ से अगर थोड़ा सा डिप ले, डिप लेने के बाद अगर यहाँ पे बाय कर रहे हो तो उससे बेटर कुछ नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर आपकी मर्जी है, हमने यहाँ पे बता दिया एक अच्छी बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिल रही है, यहाँ पे बाइंग करना चाहो तो कर सकते हो। इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाले नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.